नमस्कार दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी को एक और चुनाव नतीजों में बड़ा झटका लगा है। जी आपको बता दें, हरियाणा निकाय चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को खुद के अपने क्षेत्र में झटका लगा। अब हरियाणा चुनाव के बाद इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस ने कांटे की टक्कर में जबरदस्त झटका दिया है। कांग्रेस पार्टी झटका देते हुए चुनाव नतीजों में आगे निकल गई। जी आपको बता दें, कर्नाटक में निकाय चुनाव हुए थे जिसके फाइनल नतीजे सामने आ गए हैं। इस फाइनल नतीजे में भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। कांग्रेस और जेडीएस ने मिलकर चुनाव में जबरदस्त जीत दर्ज की है। जहां दोस्तों आपको बता दें, यह चुनाव बैलेट पेपर से कराया गया था। आप इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट देख सकते हैं। इसके मुताबिक कर्नाटक के बीदर जिले के अलावा सभी जगह पर चुनाव ईवीएम के बजाय मत पत्रों से कराया गया था, यानी चुनाव में बैलेट पेपर का इस्तेमाल किया गया है। हालांकि अमूमन छोटे चुनाव में बैलेट पेपर का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है, हमारे देश में होने वाले सभी चुनाव क्या ईवीएम की बजाय बैलेट पेपर से ही कराया जाना चाहिए या फिर ईवीएम से ही कराया जाना चाहिए, क्योंकि ईवीएम से मतों की गिनती जल्दी हो जाती है। आपकी राय क्या है, हाँ या ना? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर घंटी को बजाना ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, कुछ घंटों पहले ही हरियाणा निकाय चुनाव का फाइनल रिजल्ट सामने आया है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी को उनके अपने क्षेत्र में ही हार का सामना करना पड़ा है। और अब Karnataka Gram Panchayat के चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को झटका लगा है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, राज्य की 226 तालुका की 5728 ग्राम पंचायतों में कुल इक्यानवे हजार तीन सौ उनतालीस सीटों के लिए चुनाव की घोषणा की गई थी, जिनमें से यानी इक्यानवे हजार तीन सौ उनतालीस सीटों में से आठ हजार चौहत्तर सीटों के लिए पहले ही उम्मीदवार निर्विरोध चुन लिए गए और बाकी बयासी हजार छह सौ सोलह सीटों पर वोटिंग हुई थी। जी आपको बता दें, यह चुनाव दो चरणों में हुआ था। पहले चरण में 117 तालुकों में 3019 ग्राम पंचायतों के तैतालीस हजार दो सौ अड़तीस सीटों के लिए चुनाव हुए थे और वहीं दूसरे चरण में 109 तालुकों में 2709 पंचायतों में उनतालीस हजार तीन सौ अठहत्तर सीटों के लिए मतदान हुआ था। आपको बता दें, इसमें कुल यानी बयासी हजार छह सौ सोलह सीटों के लिए कुल दो लाख बाईस हजार आठ सौ चौदह उम्मीदवार मैदान में थे। अब इसके फाइनल नतीजे सामने आ गए हैं। जहां दोस्तों, किस पार्टी को कितनी सीटें मिली हैं उसको बताने से पहले आपको बता दें, यहां पर सिक्का उछालकर और लॉटरी से लगभग 50 उम्मीदवारों को विजयी घोषित किया गया है। आपको बता दें, हुसूर के गोहल्ली और चल्लाहल्ली पंचायत में दो महिला उम्मीदवारों को सौ सौ वोट मिले थे। मामला फंस गया, उसके बाद उनकी जीत का फैसला के लिए लॉटरी का इस्तेमाल किया गया। वहीं रायचूर में और रामदुर्ग पंचायत में भी दोनों उम्मीदवारों को तीन सौ अट्ठासी तीन सौ अट्ठासी वोट मिले, जिसके बाद निर्वाचन अधिकारियों ने सिक्का उछालकर यानी टॉस के जरिए इनमें से एक उम्मीदवार को विजेता घोषित किया। हालांकि कई बार पंचायत चुनाव में ऐसे मामले देखने को मिले हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस पार्टी को कितनी सीटें मिली हैं। जी हाँ दोस्तों, आप ये देख सकते हैं कर्नाटका इलेक्शन कमीशन द्वारा नतीजे जारी किए गए हैं। आपको बता दें, जो नतीजे निकलकर सामने आए हैं उसमें कर्नाटक पंचायत की कुल बयासी हजार छह सौ सोलह सीटों में से कांग्रेस पार्टी को अकेले बत्तीस हजार आठ सौ उनतीस सीटों पर जीत मिली है, जबकि बयासी हजार छह सौ सोलह सीटों में से भारतीय जनता पार्टी के खाते में तीस हजार आठ सौ तिरपन सीटें गई हैं। वहीं कर्नाटक पंचायत की कुल बयासी हजार छह सौ सोलह सीटों में से जनता दल सेकुलर यानी जेडीएस को सोलह हजार आठ सौ इकतालीस सीटों पर जीत मिली है। वहीं छियासी हजार छह सौ सोलह सीटों में से निर्दलीय अब प्लस अदर मिला के दस हजार आठ सौ सोलह सीटों पर इनकी जीत हुई है। हालांकि आपको बता दें, इलेक्शन कमीशन ने जो नतीजे जारी किए हैं कन्नड़ भाषा में है, लेकिन अभी जो आपने नतीजे देखे हैं उसे जे के प्रदेश कांग्रेस सेवा दल ने जारी किया है। जी आपको बता दें, जे के प्रदेश कांग्रेस सेवा दल ने अपने ट्विटर हैंडल से ये नतीजे जारी किए हैं। आप देख सकते हैं final result of Karnataka Gram Panchayat election, जिसमें कांग्रेस को बत्तीस हजार आठ सौ उनतीस सीटें मिली हैं और BJP तीस हजार आठ सौ तिरपन, जेडीएस को सोलह हजार आठ सौ इकतालीस, निर्दलीय और अन्य को दस हजार आठ सौ सोलह सीटें मिलता हुआ दिखाया गया है। हालांकि आपको बता दें, न्यूज पोर्टल पर जितने भी वेबसाइट हैं उसमें सभी वेबसाइट भारतीय जनता पार्टी को जीतता हुआ दिखा रहे हैं और कांग्रेस को पीछे दिखा रहे हैं। हालांकि किसी के पास अभी भी फाइनल नतीजे नहीं है, लेकिन टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक भाजपा समर्थित उम्मीदवार बयासी हजार छह सौ सोलह सीटों में से उनतीस हजार चार सौ अठहत्तर सीटों पर जीत दर्ज कर ली है। वहीं कांग्रेस समर्थित उम्मीदवारों ने चौबीस हजार पाँच सौ साठ सीटों पर जीत दर्ज की है। जेडीएस ने पंद्रह हजार आठ सौ पच्चीस सीटों पर जीत दर्ज की है। वहीं अन्य के खाते में नौ हजार सात सौ तिरपन सीटें गई हैं, जबकि जे के प्रदेश कांग्रेस सेवा दल ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से जो पोस्ट किया है उसमें कांग्रेस को सबसे ज्यादा सीटें मिली हैं और भारतीय जनता पार्टी दूसरे नंबर पर है, जेडीएस तीसरे नंबर पर है। हालांकि इस चुनाव में एक मृतक उम्मीदवार की भी जीत हुई है। जी आपको बता दें, पंचानवे साल की अम्मा विजयी खानपुरा तालुका के कुक्केरी पंचायत से प्रत्याशी सीबी अम्बोजी की 27 दिसंबर को मृत्यु हो गई थी। इत्तेफाक से वह 414 वोटों से विजयी हुई हैं। वहीं बीदर जिले के मुटंगी गांव में पंचानवे वर्षीय गुजम्मा शंकराप्पा होसानी ने जीत हासिल की है। उन्होंने वार्ड नंबर दो से चुनाव लड़ा और दो सौ वोट हासिल किए। हालांकि एक सीट के नतीजे ऐसे आए हैं जिस प्रत्याशी को 20 साल बाद जीत मिली है। जी आपको बता दें, पिछले दो दशक तक असफल प्रयास के बाद कर्नाटक ग्राम पंचायत में एक निर्दलीय उम्मीदवार ने जीत का स्वाद चखा है। बेलागवी जिले की मुतगा ग्राम पंचायत से रिजल्ट की घोषणा होते ही श्याम मुतगेर की आंखों में आंसू आ गए। श्याम ने बताया कि मेरा सपना था कि मैं पंचायत में चुना जाऊं। मैंने 2000 में यानी वर्ष 2000 से सभी ग्राम पंचायत में हिस्सा लिया, लेकिन पहली बार 20 साल बाद यानी 2020 में 36 वोटों से विजयी घोषित हुआ हूं। इस जीत से निर्दलीय उम्मीदवार श्याम मुतगेर की आंखों से आंसू भी छलक पड़े। वहीं दोस्तों, एक और बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। जहां आपको बता दें, केरल विधानसभा में तीनों संशोधित कृषि कानून के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया गया है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी विधायक ने भी अपना समर्थन दिया है। जी आपको बता दें, दिल्ली के चार बॉर्डरों पर लगातार कृषि कानून के विरोध में किसान डटे हुए हैं। अब लगातार कृषि कानून पर जारी घमासान के बीच केरल विधानसभा ने आज सर्वसम्मति से केंद्र के तीनों विवादित कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया है। हालांकि यहाँ एक अप्रत्याशित घटना देखने को उस वक्त मिली जब इस प्रस्ताव को एकमात्र भारतीय जनता पार्टी विधायक ओलानचेरी राजगोपाल का भी समर्थन मिला। केरल विधानसभा के इस प्रस्ताव में इन तीनों को किसान विरोधी और उद्योगपतियों के हित में बताया गया है। स्पीकर श्री रामकृष्ण ने कहा कि विधानसभा के विशेष सत्र में ध्वनि मत के जरिए प्रस्ताव सर्वसम्मति से पारित किया गया है। जब प्रस्ताव पास किया जा रहा था तब इकलौते भारतीय जनता पार्टी विधायक राजगोपाल ने वॉकआउट किया और अपनी सहमति भी प्रदान की। वो राजगोपाल ने प्रस्ताव में शामिल कुछ संदर्भों पर आपत्ति दर्ज की थी, मगर विरोध नहीं किया। जी आपको बता दें कि अटल बिहारी वाजपेयी के मंत्रिमंडल में ये नेता रेल राज्य मंत्री थे। सदन के बाहर राजगोपाल ने कहा कि सदन में आम सहमति थी, इसलिए मैंने प्रस्ताव पर आपत्ति नहीं जताई। यह लोकतांत्रिक भावना है। केरल विधानसभा के यह घटनाक्रम भारतीय जनता पार्टी के लिए एक फजीहत के रूप में सामने आया है, क्योंकि भाजपा इस कानून को किसानों के हित में मानती है। भाजपा के राज्य इकाई के अध्यक्ष के सुरेंद्रन का कहना है कि वह इस बात की जांच करेंगे कि राजगोपाल ने विधानसभा में क्या कहा। सुरेंद्रन ने अभी कहा कि उन्होंने नहीं लगता कि राजगोपालन जैसे वरिष्ठ नेता इसके विपरीत विचार रखते हैं। जी आपको बता दें, चर्चा के दौरान भारतीय जनता पार्टी विधायक ने विरोध किया था। आपको बता दें, इससे पहले सदन में चर्चा के दौरान भारतीय जनता पार्टी विधायक राजगोपाल ने केरल के सीएम द्वारा केंद्र के किसी कानूनों का विरोध करते हुए उठाए गए प्रस्ताव का विरोध किया था। उन्होंने कहा कि इसी तरह के कृषि कानूनों का वादा कांग्रेस ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में भी किया था। सीपीआईएम ने भी इस तरह के कानून लाने की मांग की थी।
अब दोनों दल इसका विरोध कर रहे हैं। उनका कहना था कि किसानों को गुमराह नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर उन्होंने इस प्रस्ताव की सहमति जताई। जी आपको बता दें, विधानसभा में रखा गया इस प्रस्ताव में कहा गया था कि देश एक कठिन परिस्थिति गुजर रहा है और आंदोलनकारी किसानों के साथ खड़ा होना राज्य सरकार का पूर्ण कर्तव्य है। प्रस्ताव में यह भी कहा गया कि आंदोलन खराब मौसम के बीच हो रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि तीनों कानून केवल बड़े कारपोरेट घरानों की मदद करेंगे। हालांकि केरल विधानसभा में कृषि कानूनों के खिलाफ जो प्रस्ताव पारित हुआ है, उसमें भारतीय जनता पार्टी विधायक ने भी अपना समर्थन दिया है। अब भारतीय जनता पार्टी के विधायक के समर्थन देने से अब भारतीय जनता पार्टी के लिए एक फजीहत का विषय बन गया है। हालांकि लगातार किसान दिल्ली के बॉर्डर पर आंदोलन करते हुए यही मांग कर रहे हैं कि कृषि कानून को सरकार रद्द करे। सरकार और किसानों के बीच छह दौर की बातचीत भी हो चुकी है, लेकिन अब तक आंदोलन खत्म करने के लिए कुछ प्रभावी तरीका अब तक नहीं निकल पाया है।